दोस्तों जम्मू Kashmir से एक बहुत बड़ा खबर आ रहा है और ये खबर है Kashmir से शायद आर्मी को विड्रॉल कर लिया जाए। बेसिकली दोस्तों मीडिया रिपोर्टों में हाल ही में जानकारी दिया गया है कि जम्मू Kashmir में डिप्लॉयड जो आर्मी के ट्रूप्स है उन्हें फेज मैनर में डिप्लॉय करने को लेकर सोच विचार किया जा रहा है और फिलहाल ये भी जानकारी दिया जा रहा है कि Ministry of Defence, Ministry of Home Affairs, Indian Army और जम्मू Kashmir पुलिस के बीच में इसे लेके चर्चा भी हुआ है कि किस तरीके से फेज मैनर में आर्मी को यहाँ से विड्रॉल किया जा सकता है। बेसिकली दोस्तों बताया जा रहा है कि हाल फिलहाल के दिनों में जम्मू Kashmir में और वैली में जो आतंकी गतिविधि है उसमें कमी आने के साथ साथ आतंकी हमले में भी कमी आने के कारण ऐसा सोचा जा रहा है कि फेज मैनर में ट्रूप्स को हटाया जाए और जो ट्रूप्स जम्मू Kashmir में अब तक लॉ एनफोर्समेंट के लिए काम कर रहे थे, मतलब कानून व्यवस्थाओं को बरकरार रखने के लिए जो आर आर के ट्रूप्स मतलब राष्ट्रीय राइफल के ट्रूप्स का इस्तेमाल किया जा रहा था, उसे सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स मतलब सी आर पी एफ के जवानों के द्वारा रिप्लेस कर दिया जाए। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक जम्मू Kashmir में जो ट्रूप्स का डिप्लॉयमेंट हुआ है वो बेसिकली दो तरीके से डिप्लॉयड हुआ है। एक तरफ जहां पे लाइन ऑफ कंट्रोल में ट्रूप्स का डिप्लॉयमेंट है जिनका मेन काम है पाकिस्तान से जो आने वाले घुसपैठ है उसे रोकना और पाकिस्तान के मंसूबे को काउंटर करना, तो वहीं पे दोस्तों इंटरनली भी आर आर के मतलब राष्ट्रीय राइफल के करीब करीब पैंतालीस हज़ार ट्रूप्स के डिप्लॉयमेंट का बात कहा जाता है जो कि तिरसठ यूनिट्स में है, जिनका काम जम्मू Kashmir और वैली में लॉ एनफोर्समेंट को बरकरार रखना है। और दोस्तों ये डिप्लॉयमेंट साल उन्नीस सौ नब्बे से हुआ था और दोस्तों जिस तरीके से आतंकी गतिविधियों में कमी आया है और जिस तरीके से आतंकियों का सफाया हुआ है और बॉर्डर से घुसपैठ को एक तरीके से बंद कर दिया गया, उसे देखने के बाद अब शायद फेज मैनर में जम्मू Kashmir से ये पैंतालीस हज़ार ट्रूप्स के विड्रॉल संभव हो सके। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इन ट्रूप्स के विड्रॉल के बाद लॉ एनफोर्समेंट का जिम्मेदारी संपूर्ण रूप से सी आर पी एफ के जवान और जम्मू Kashmir के पुलिस को मिलेगा। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत के अन्य राज्यों में भी इसी तरीके से पुलिस के पास ही लॉ एनफोर्स संभालने का जिम्मेदारी रहता है। अब जम्मू Kashmir में सिचुएशन अलग था क्योंकि अस्सी के दशक से लेकर नब्बे के दशक के दरमियान पाकिस्तान की तरफ से जिस तरीके से आतंकियों को भेजा गया और उन आतंकियों के द्वारा जिस तरीके से जम्मू Kashmir में अफरा तफरी मचाया गया और निहत्थे लोगों को मारा गया, उसे देखते हुए ही इन आतंकियों के सफाई के लिए राष्ट्रीय राइफल और आर्मी के ट्रूप्स का डिप्लॉयमेंट किया गया था। पर दोस्तों ये खबर आने के बाद पाकिस्तान के अंदर काफी अधिक हलचल है और पाकिस्तान के मीडिया के अंदर इसे लेकर काफी अधिक चर्चा किया जा रहा है। अब आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि पाकिस्तान की तरफ से लगातार ये तो दावा किया जाता है कि भारत के द्वारा जम्मू Kashmir में छह से सात लाख ट्रूप्स का डिप्लॉयमेंट किया गया, लेकिन असल में हकीकत ये नहीं है और ये पाकिस्तान का एक तरीके का प्रोपागेंडा है ताकि पाकिस्तान अपने लोगों को जम्मू Kashmir के चूरन चटा सके और इस चूरन के सहारे पाकिस्तानी आर्मी अपने बजट को बढ़ा सके। पर अब ट्रूप्स के विड्रॉल का खबर आने के बाद जहां पे पाकिस्तान के लोगों के अंदर अब ये सवाल उठना भी शुरू हो चुका है कि indian army अगर ट्रूप्स को वहां से विड्रॉल कर रहा है तो अब तक जिन बातों को फैलाया गया था क्या वो केवल मात्र एक प्रोपागेंडा था, मतलब एक तरीके से पाकिस्तान के मीडिया के द्वारा फैलाए गए बातों को लेके भी अब पाकिस्तान के लोगों का अंदर सवाल उठ रहा है और दूसरी तरफ जिस तरीके से जम्मू Kashmir के अंदर डेवलपमेंट हुआ है उसे लेके तो ऑलरेडी सवाल बना हुआ था। हालांकि दोस्तों अब ये खबर आने के बाद पाकिस्तान के आर्मी के भी पैर के नीचे से जमीन हट चुका है, क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी जो लगातार जम्मू Kashmir में अफरा तफरी फैलाने का प्रयास कर रहा था वो तो एक तरीके से रुक चुका है और अब ये इतना निचले स्तर पे आ चुका है कि आर्मी का आवश्यकता नहीं है। और इससे पाकिस्तान की आर्मी परेशान इसलिए है क्योंकि अगर जम्मू Kashmir में अफरा तफरी नहीं होगा तो कैसे इन बातों को हाईलाइट करते हुए अपने जनता को वो बेवकूफ बनाएगा। अब दोस्तों दूसरी तरफ लॉ एनफोर्समेंट लगे हुए आर्मी को अगर हटाया जाता है तो ये बेहतरीन ढंग से अन्य सेक्टर में भी इस्तेमाल हो सकते हैं, जैसे कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के क्षेत्र जहां पे कि चाइना की तरफ से घुसपैठ होने का संभावनाएं अधिक है, और दूसरी तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल के वो क्षेत्र जहां पे पाकिस्तान लगातार घुसपैठ करने का प्रयास करता है वहां पे अगर ये राष्ट्रीय राइफल के ट्रूप्स का डिप्लॉयमेंट होता है जिनके पास आतंकियों को मारने का काफी अधिक एक्सपीरियंस है तो ऑब्वियसली ये और अधिक उपयोगी होगा। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि गवर्नमेंट की तरफ से अगर जम्मू Kashmir से ट्रूप्स को फेज मैनर में हटाने का डिसीजन लिया जा रहा है तो ये डिसीजन क्या सही होगा या फिर गलत होगा, कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही तुरंत आप लोगों तक नोटिफिकेशन जाए। तो आज का वीडियो यही पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।